तीन महीने में टूटी थी शादी, पति की मौत के बाद भी सोलह सिंगार करती है ये दिग्गज एक्ट्रेस, जाने वजह। सिंदूर लगाना और मंगलसूत्र पहनना किसी भी सुहागिन महिला की निशानी मानी जाती है, लेकिन हिंदू धर्म में ये भी मान्यता है कि पति की मौत के बाद महिलाएं सोलह सिंगार नहीं करती हैं। हालांकि ये बात सिनेमा के दिग्गज अदाकारा rekha पर फिट नहीं बैठती है। rekha आज भी किसी भी मौके पर खूब सज धज कर आती है और उनके उस लुक की दुनिया दीवानी है। हालांकि rekha के सिंदूर लगाने को लेकर काफी सवाल भी किए गए, जिसका उन्होंने जवाब दिया था। निजी जिंदगी हो या फिर पेशेवर जिंदगी, दोनों में rekha ने बहुत संघर्ष किया है। उनकी जिंदगी के कई किस्से और राज तो लोगों को पता है, लेकिन कुछ किस्से rekha के दिल में ही दफन है। rekha के माथे का सिंदूर आज भी एक राज है और इस पर कंट्रोवर्सी होती रहती है। लोग जानना चाहते हैं कि आखिर पति की मौत के बाद भी rekha किसके नाम के सिंदूर अपने मांग में भरती है। हालांकि rekha सिंदूर और मंगलसूत्र पहन के किसी नई नवेली दुल्हन की तरह सज धज कर बेहद खूबसूरत दिखती है। rekha के सिंदूर को लेकर उस दौर की एक सनसनीखेज खबर थी जब एक्ट्रेस ऋषि कपूर और नीतू कपूर की शादी में सिंदूर और मंगलसूत्र पहनकर पहुंच गई थी। हालांकि बाद में rekha ने खुद इस वजह का खुलासा किया था। उस दौर में rekha और amitabh bachchan की प्रेम कहानी के चर्चे फिल्मी गलियारों में आम थे। ऐसे में ऋषि कपूर की शादी में सिंदूर लगाकर पहुंची rekha को देखने के बाद जया बच्चन सन्न रह गई थी। बाद में हिंदुस्तान टाइम्स को दिए इंटरव्यू में rekha ने बताया था कि वो सीधे शूटिंग के बाद शादी में पहुंची थी और सिंदूर मंगलसूत्र उतारना भूल गई थी। उन्होंने कहा कि वो लोगों के रिएक्शन से परेशान नहीं होती है। rekha का कहना था कि सिंदूर उन पर काफी अच्छा लगता है और उन्हें सूट करता है। आज भी rekha को सिंदूर लगाए फुल मेकअप में देखना फैंस को बेहद पसंद आता है। rekha के सिंदूर लगाने पर पुनीत इस्सर की पत्नी दीपाली ने कहा था कि वो amitabh bachchan के नाम का सिंदूर लगाती है। दरअसल rekha अपनी एक फिल्म के प्रमोशन के लिए बिग बॉस 8 में पहुंची थी, जहां उन्होंने पुनीत इस्सर को पूरी तरह से इग्नोर किया था। कहा जाता है कि पुनीत को इग्नोर करने से नाराज उनकी पत्नी दीपाली ने rekha को लेकर सिंदूर वाला बयान दिया था, जबकि एक अवार्ड फंक्शन के दौरान rekha ने कहा था कि वो जिस शहर से है वहाँ सिंदूर लगाने का प्रचलन है। तो दोस्तों, आपका इस पर क्या कहना है हमें कमेंट्स में जरूर बताएं। साथ ही वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करें और तमाम बॉलीवुड गॉसिप्स के लिए हमारे चैनल को Subscribe करें।